ट्वेल्थ के साथ अगर आपने ट्वेल्थ आपने की होगी, अगर उसके अंदर फिजिक्स एंड मैथ की हुई है तो आप आराम से फिजिक्स एंड मैथ ये कॉमन होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है जो ट्रेड का पार्ट, जो ट्रेड का पेपर आता है बेटा, जो कि टेक्निकल पेपर आता है आपका, ठीक है, पार्ट बी उसकी बात कर रहा हूं फॉर द Technician के लिए, उनका गाइस जो पेपर आता है 75 मार्क्स का, वो किस कौन सा आता है, फिजिक्स और मैथ्स का पूछा जाता है, क्योंकि उन्होंने ट्रेड का आप पर्टिकुलर ट्रेड नहीं होती है कि भाई आप मैकेनिकल वाले भर सकते हो या फिर ऑटोमोबाइल, उनके लिए Technician वाली जो पोस्ट होती है उनके लिए फिजिक्स एंड मैथ्स है ना, ट्रेड में आपसे पूछा जाएगा। तो ये आपके लिए एक इंफॉर्मेशन थी। बाकी अगर आपकी कोई और डाउट हो तो आप पूछ सकते हो लाइव कमेंट से, ठीक है।